नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में दोस्तो इस वक्ती एक बहुत बड़ी खबर मैं आप सभी के लिए लेकर के आया हूँ और वो खबर ये है कि आपको बता दे इंग्लेंड किर्केट बोट को एक बहुत बड़ा जटका लगा है जी हाँ आपको बता दे बैंड किर्केट के एक महान और राउंडर माने जाते हैं उन्होंने अचानक से ही सन्यास की घोशना कर दिया यानि कि अब वो इंग्लेंड की तरब से कोई भी इंटरनेशनल मैच हाल फिलाल में खेलते हुए निजर नहीं आने वाले हैं अब हम हाल फिलाल में कह रहे हैं इसका मतलब क्या है वो समझेगा लेकिन ये पूरी संभावना जताई जा रही है कि बैन श्टॉक दुबारा एक वार फिर से खेलेंगे इसके पीछे बड़ा कारण ये है कि बैन श्टॉक का कहना है कि वो पूरी तरह से मानसिक स्वास्थ होना चाते हैं पिछले लंबे टाइम से तमाम किर्केटर बायो बोल के नियमों का पालन कर रहे थें जो कि दोस्तों तमाम खिलाडियों के लिए एक बेहरी बड़ी समस्या थी और ठीक ऐसा ही हुआ था किसी और के साथ नहीं बलकि बैन श्टॉक के साथ और इसी वज़े से उन्होंने भी साथ कर दिया कि उनकी भी पैरसानी पिछले लंबे टाइम से बढ़ी थी और वो अपनी फैमिली से दूर रहने की वज़े से वो बहुत जाला पैरसान थे और कहीं न कहीं उनकी मानसिक स्वास्ते पर भी बहुत बुरा असर पड़ा सभी को पता होगा कि इंग्लैंड और इंडिया के वीच में टैस्टर सीरिज की सुरुआत होने वाली है और ऐसे में बैन श्टोक का अचानक सही चले जाना जिससे निश्ची तोर पर इंग्लैंड की टीम बेहदी कमजोर पड़ सकती है तो उमीद है आपको इजानकारी अच्छी लगी होगी वीडियो को लाइक करना इसे सेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना धनेवाल